So hello everyone welcome back to a new video. आज हम सीखेंगे कि जैसा आपने यहाँ पे स्क्रीन पे देख रहे हैं कि one cube plus two cube plus three cube जो फर्स्ट एन नेचुरल नंबर्स हैं, अब यहाँ पे हमने टेन तक नेचुरल नंबर्स ले रखे हैं, तो इनका अगर हम क्यूब करते हैं देन उसका सम करते हैं तो वो कितना आएगा। तो अगर हम नेचुरल तरीके से करते हैं इस तरह ट्रेडिशनल मेथड की वन का क्यूब वन होता है, टू का क्यूब एट होता है, थ्री का क्यूब ट्वेंटी सेवन होता है, इस तरह से टेन तक सबके क्यूब निकालते हैं और फिर उनको ऐड करते हैं। तो ये प्रोसेस बहुत ही ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है। तो इसको शॉर्ट में कैसे करें, इसके लिए कौन सी ट्रिक लगाएं या इसके लिए कौन सा फॉर्मूला अप्लाई करना है, आज हम ये जानेंगे। तो जरूरी नहीं है कि हमें फर्स्ट टेन नेचुरल नंबर होंगे तभी हम इस मेथड को लगा सकते हैं। अगर first twenty, first thirty natural numbers के क्यूब्स का सम निकालना है तो अभी हम उस मेथड से ईजिली कर सकते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक यही है। चलिए शुरू करते हैं। जैसे हमने क्या किया है, एक क्वेश्चन ले लिया है। जैसे हमने यहाँ पे क्वेश्चन क्या लिया है कि वन क्यूब, ठीक है, two cube, then three cube, और ऐसे ही हम कहाँ तक क्यूब कर रहे हैं, अप टू टेन तक क्यूब कर रहे हैं और फिर उसका सम निकाल रहे हैं, ये कितना होगा। तो देखो तरीका क्या है कि जो यहाँ पे हाईएस्ट नेचुरल नंबर है ना इस क्वेश्चन में, ये कितना है टेन, तो ये मान लेना है हमने एन। तो हमें यहाँ पे एक सिंपल सा फॉर्मूला यूज करना है, क्योंकि फर्स्ट एन नेचुरल नंबर का जो सम होता है ना वो होता है एन क्यूब्स का sum, sorry n n plus one by two का whole square. First n natural number के क्यूब्स का जो सम होता है वो होता है ये, और एन क्या होता है, जो एन नेचुरल नंबर ले रखे हमने। तो यहाँ पे कितने नेचुरल नंबर ले रखे, स्टार्टिंग के फर्स्ट टेन नेचुरल नंबर्स जो कि one two three four five six seven eight nine ten होते हैं, उनके क्यूब्स का सम निकालना है। तो उनके क्यूब्स का सम कैसे निकालेंगे, तो यहाँ पे आ जाएगा ten, then ten plus one कितना होता है इलेवन, then divided by two और इसका होल स्क्वायर। तो ये देखो टू वन जा और टू फाइव जा टेन, और फाइव इलेवन जा कितना होता है फिफ्टी फाइव, तो फिफ्टी फाइव का स्क्वायर हो जाएगा, और फिफ्टी फाइव का स्क्वायर कितना होता है थ्री जीरो टू फाइव। तो ये हमारा आंसर आ जाएगा। इसी तरह से हम और क्वेश्चंस भी कर सकते हैं जिसमें हमसे थोड़े और हाई लेवल पे क्वेश्चन पूछा जाएगा। मान लो क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि फर्स्ट ट्वेंटी नेचुरल नंबर्स जो हैं उनके क्यूब्स का सम करना है, तो वन क्यूब, ठीक है, प्लस टू क्यूब, हाँ यहाँ पे मैंने square, okay cube, plus three cube, plus four cube, और ऐसे ही कहाँ तक करना है, ट्वेंटी तक करना है। आप थर्टी तक भी कर सकते हो, फोर्टी तक भी कर सकते हो, तो फिलहाल मैं यहाँ पे ट्वेंटी तक ले रहा हूँ। तो फर्स्ट ट्वेंटी नेचुरल नंबर्स के क्यूब्स का सम कर रहे हैं, तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा, n n plus one by n n plus one by two का होल स्क्वायर, इस तरह से फॉर्मूला हो जाएगा। तो देखो यहाँ पर एन कितना है ट्वेंटी, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी और ट्वेंटी प्लस वन कितना होता है ट्वेंटी वन बाई टू, और इसका क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा स्क्वायर। तो टू वन जा और टू टेन जा ट्वेंटी, तो ये हो जाएगा टू हंड्रेड टेन। तो टू हंड्रेड टेन का स्क्वायर, तो टू हंड्रेड टेन का स्क्वायर कितना होता है, I think four, Forty one double zero I think इतना होता है तो ये हमारा आंसर आ जाएगा। तो इसी तरह से हम फ़र्स्ट फिफ्टी नेचुरल नंबर्स के क्यूब्स का सम भी कर सकते हैं। One cube, two cube, three cube, then ऐसे ही करते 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 हम कहाँ तक चले गए? फिफ्टी क्यूब तक चले गए। तो इसका आंसर क्या आएगा? तो इसका आंसर कैसे निकालेंगे हम? इसी फॉर्मूले से निकालना है। और इसका आंसर जो है आप लोगों ने कमेंट करके बताना है कि इसका आंसर कितना आएगा, आपका कितना आया है, और इसको कमेंट करके बताना है।